कल का मैच जीतकर england ने किया क्वालिफाई। जी हाँ दोस्तों, वर्ल्ड कप का कल बड़ा मुकाबला england और netherlands की टीम के बीच खत्म हो चुका है और ये मुकाबला england को जीतना बेहद जरूरी था क्वालिफाई करने के लिए। और जब इस मैच में टॉस england ने जीतकर बल्लेबाजी करते हुए तीन सौ उनतालीस रन बना दिए थे नौ विकेट के नुकसान पर, जहां इस मैच में Ben Stokes ने एक सौ आठ रनों की बेहतरीन पारी खेली थी, तो डेविड मलन ने सत्तासी रन बनाए थे, तो क्रिस वोक्स ने इक्यावन रनों की शानदार पारी खेली और netherlands की टीम इस टारगेट का पीछा करते हुए केवल एक सौ उनासी रन बनाकर ऑल आउट हो गई थी। और दोस्तों ये मुकाबला england ने पूरे एक सौ साठ रनों के अंतर से जीतकर netherlands की टीम को बुरी तरह हरा दिया। और दोस्तों england ने वर्ल्ड कप में अपनी दूसरी जीत दर्ज कर ली और england की टीम ने world cup match जीतते ही वर्ल्ड कप की चार टीमें वर्ल्ड कप से बाहर हो गई, जहां पहली टीम england, दूसरी टीम बांग्लादेश, तीसरी टीम श्रीलंका और चौथी टीम netherlands। ये चारों टीम वर्ल्ड कप की रेस से बाहर हो चुकी हैं। लेकिन दोस्तों england की टीम ने लगभग चैंपियंस ट्रॉफी के लिए क्वालिफाई कर लिया है, क्योंकि दोस्तों इस वर्ल्ड कप की पॉइंट्स टेबल में जो टीम एक से लेकर आठ तक रहेंगी उन टीमों को सीधा चैंपियंस ट्रॉफी में मौका मिलेगा और जो टीम नौ और दस पर रहेगी वो टीम चैंपियंस ट्रॉफी नहीं खेल पाएगी। और इस वजह से england की टीम इस समय सातवें नंबर पर है और ऐसा लग रहा है कि england की टीम अपना आखिरी मैच पाकिस्तान को हराकर चैंपियंस ट्रॉफी में पहुंच जाएगी। ऐसे में दोस्तों आपको क्या लगता है, आखिरी मुकाबला पाकिस्तान को हराकर अपनी जगह चैंपियंस ट्रॉफी में पक्की कर पाएगी कि नहीं? आप अपनी कीमती राय में नीचे कमेंट में जरूर बताएं। ऐसे में दोस्तों इस मैच में Ben Stokes की शानदार प्रदर्शन के लिए उन्हें प्लेयर ऑफ द मैच चुना गया।